तो भाई सबको पूरा बजा रहा है तो तहूं जी आपको पूल के अंदर के न जा रहा है नमस्कार भाईयो राम राम भाईयो आज का थोड़ा वीडियो हटके होने वड़ा है तो जितने भी मेरे भाई मुझफर नगर से वीडियो देखते हैं तो उनके लिए एक बहतरीन जगह बताऊंगा जी जहां पे आप जो है फैमिली को साथ में लाके जा खुद आके इस तप अपती गर्मी में पूरा इंजोई कर सकते हैं तो अपने मुझफर नगर में पूल बहुत सारे हैं जी आज एक बहुत ही बहतरीन साफ सुत्रा पूल दिखाऊंगा तो इसकी काफी सारी विशेशताएं हैं जी यहां आपको बिल्लकुल जो है साफ सुत्रा तो पानी मिलेग और ये पानी जो है दिन में दो बार चेंज होता है जी तो यहां पे मिल जाता है आपको शानदार लौन अगर आपको कोई पार्टी वगएरा करनी है तो इस पूरी जगए को आप जो है एक दिन के लिए जा शाम से रात को ग्यारा बज़े तक बुक कर सकते हैं जी तो लोक किसी को ना हो चर्म रोग वाला कोई अगर ऐसी मतलब कोई भी जो सेफटी का पूरा पूरा परवंद रखा जाता है जी और ये वीडियो मैं जो है सुबह के टाइम शूट कर रहा हूं जी लगए नौ साड़े नौ बजे से ही संड़े को तो भीड होनी शिरू हो जाती है त सारा एक तो कोई ऐसी बात नहीं आप अपनी फैमिली के साथ भी यहां पर आ सकते हैं तो भाई पूरा मजह आ रहा है तो साफ सुथरे पूल के अपने ही मजह है जी तो इस बहतरीन पूल का नाम है जी गोल्डन एरा फार्म हाउस स्विमिंग पूल तो बाहर से कुछ एंट यहां पर आप अपनी गाड़ी बड़े अराम से पार्क कर सकते हैं पार्किंग के लिए बहुत सारी जगा है कोई ऐसा नहीं है कि आपको वाहन की चिंता करने की जिरूरत है तो मुझफर नगर में यह पूल कहा है जी शांदार पूल की मैं आपको जो है लोकेशन दिखाता की वान हॉस्पीटल से आगए आके जी एवान हॉस्पीटल की ऑप्वोजट साइड यह जो रस्ता है तो यहीं से बोड स्टार्ट हो जाते हैं जी पूल के तो इस पूरे रस्ते पर जो पूलके आपको होर्डिंस मिलते रहेंगे जी तो यह जो लोकेशन है जी कुकड़ा रजवाहा पर है भोपा रोड से 200 मीट रागे चलके होडिंग वगएर आपको मिल जाएंगे तो वहां पर यह पूल है जी और भाई यो वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना और पूल कैसा लगा स्पेशली यह भी कमेंट में ज चुटी नहीं है अब से कोई भी भाई आके जो अपना टिकेट लेके या अपनी फैमिली के साथ आना चाहता है तो फैमिली के साथ भी आकर इंजॉय कर सकता है जी धन्यमाद